आज मैं बनाऊंगी आंवला का मुरब्बा। और आंवला का मुरब्बा मैं इस तरह से बनाती हूँ ना कि 2 से 3 साल तक मैं आराम से स्टोर करके रखती हूँ ये, क्योंकि काफ़ी बेनिफिशियल है हमारे हेल्थ के लिए। और सुबह खाली पेट आप ज़रूर खाएं। और आंवला का मुरब्बा जब तक गुलाब जामुन का जैसा कलर का नहीं होता है तो उससे बहुत ज़्यादा फ़ायदे नहीं होते हैं। और इसे अब बनाने के लिए थोड़ा सा इसमें ट्रिक्स की भी ज़रूरत होती है। और देखिए कितना जूसी बना है। तो मेरा 2 साल पुराना भी आंवला का मुरब्बा है और पेट के लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद है और एसिडिटी में भी काफ़ी फ़ायदे होते हैं। लेकिन जिसको अब बहुत ज़्यादा हाइपर एसिडिटी है तो वो खाली पेट इसे ना खाएं। और बहुत सारे बेनिफिट है। मैं अपने डेली थाली में भी आंवला का चटनी भी दिखाती हूँ। तो चलिए बनाती हूँ आंवला का मुरब्बा। सब लोग बनाते हैं लेकिन मैं अपने तरीके से बनाती हूँ, जो 2 से 3 साल तक मेरे आंवला का मुरब्बा बढ़ते भी हैं और स्टोर करके मैं रखती भी हूँ। तो चलिए यहाँ पर मेरे पास 600 ग्राम आंवला है और उसको अच्छी तरह से धो करके और सूखे कपड़े से पोंछ ली हूँ। उसके बाद इसमें क्या करना है कि जितना भी ये काला काला पार्ट्स दिख रहा है ना तो उसको हटा दीजिए। चाहे तो फोक से नहीं तो नाइफ़ की मदद से इसमें होल बना लेना है, हाथों को बचाते हुए। और इसको अच्छी तरह से जब आंवला जब चीनी या गुड़ में बनाते हैं तो इसका जो जूस है ना बिल्कुल अंदर तक जाए।
और नाइफ से थोड़ा टाइम लग जाता है, तो चलिए फोक की मदद से पूरे आंवले में वोल बना लेते हैं। एकदम अंदर तक वोल बनाए, जिसमें सारे जो है चीनी या गुड़ में बनाते हैं तो उसका जो है रस है पूरा अंदर तक जाए और जितना भी थोड़ा सा काला काला पार्ट्स है ना तो उसको हटाते भी जाएँ। और बहुत सारे अचार की रेसिपी देखने के लिए एक बार मेरे यूट्यूब चैनल के प्लेलिस्ट में आप विज़िट करें, बहुत सारे देसी अचार की रेसिपी मिल जाएगी। और यहाँ पर चलिए सारे आंवले में मैंने वोल बना लिए हैं। तो अब मैं क्या करूँगी कि एक पतीले में पानी लूँगी और जब भी आप आंवला का मुरब्बा बनाएं तो साफ़ कपड़े से धो करके और उसे सूती कपड़े से एकदम पोंछ दे। थोड़ा थोड़ा जो अचार बनाने समय टिप्स का ख्याल रखेंगे ना तो आपका अचार बहुत परफेक्ट बनेगा। और यहाँ पास मेरे पास है चूना, एक छोटा सा पैकेट है इसलिए आपको मार्केट में मिल जाएंगे। और पानी में मिला देना है और अच्छी तरह से मिलाने के बाद जितने भी आंवले हैं ना तो उसको हम डाल देंगे। और चूना मैं इसलिए डालती हूँ क्योंकि एक तो आंवला में कसैलापन होता है वो दूर होता है। और जब भी मुरब्बा बनाएंगे ना तो डबल बॉयल करने की कोई ज़रूरत नहीं है। बहुत सारे इसमें जो होते हैं ना टिप्स होते हैं, चूना पानी में हम क्यों डालते हैं। सिजकोहड़ा का भी हम लोग मुरब्बा बनाते हैं तो ज़रूर उसको चूना पानी में डालते हैं, जिससे वो बिल्कुल ड्राई बनता है और बहुत दिन तक वो आप उसको प्रिजर्व कर सकते हैं। तो चलिए 1 से 1.5 घंटा के लिए इसको हम रख देते हैं और चूना पानी में। और 1 से 1.5 घंटा के बाद इसको क्या करेंगे कि हम अच्छी तरह से चूना जो पानी है ना तो उसी में रगड़ रगड़ करके एकदम से साफ़ कर लेना है, जिसमें एक भी चूना जो है ना इसमें चिपका नहीं रहे। उसके बाद 5 से 6 पानी से अच्छी तरह से हम धो लेंगे, जिसमें जो है ना चूना का जो भी स्मेल वगैरह कुछ नहीं आए और बिल्कुल साफ से हम चलिए इसको धो लेते हैं।
बहुत सारे मैंने आंवला की मुरब्बा भी अलग अलग तरीके से दिखाई है। आंवला को ऐसा नहीं कि आप एकदम जो साबुत आंवला का ही मुरब्बा बनाएं, इसको कट करके भी बना।
और आंवला का मुरब्बा बनाने में आपको एक दिन पूरा लग जाता है जब इस तरह से परफेक्ट आंवला का मुरब्बा बनाना हो। और क्योंकि आपको 2 साल तक आप अगर प्रिजर्व करके रखना चाहते हैं तो थोड़ा सा बनाने में टाइम देना पड़ेगा। तो चलिए यहाँ पर अच्छी तरह से आंवला मैं धो ली हूँ और 2 घंटा लग गए मुझे चूना पानी में। और उसके बाद अब मैं चीनी पानी में डाल करके 2 घंटे के लिए छोड़ूंगी। और चीनी की मैं मात्रा बता दूँ, जैसे 600 ग्राम मेरे पास आंवला है तो मैं 800 ग्राम चीनी ले रही हूँ, क्योंकि इसमें परफेक्ट थोड़ा सा मीठा चाशनी वाला बनाना है। और इसको ढाँक करके रख दूँगी, अभी गैस चूल्हा पे नहीं चढ़ाना है। और इसको 2 घंटा के लिए मैं छोड़ दूँगी। और अगर रात में अगर खाना बनाने के बाद आप इस तरह से छोड़ दें और मॉर्निंग में बनाएं तो और भी अच्छा बनता है। और देखिए धीरे धीरे अगर ये चीनी में और चाशनी बनने लगे तभी हम इसको बनाना शुरू करेंगे। तो ये चीनी थोड़ा सा अभी और जो है ना ये पानी इसका निकलेगा, तब तक फिर से ढाँक देते हैं। तो चलिए फिर से एक बार चेक कर लेती हूँ। तो देखिए एकदम इसमें पानी निकल गया है। जितना देरी छोड़ेंगे ना तो ये चीनी बिल्कुल मेल्ट होने लगेगा। और अब इसको चलिए धीमी आंच पे हम चढ़ा देते हैं। और ये आंवला का मुरब्बा ना बहुत टेस्टी बनता है, एक बार मेरे तरीके से आप बना करके ज़रूर देखिएगा। और यहाँ पर चलिए, और तेज़ आंच में बिल्कुल नहीं बनाएं। तेज़ आंच में क्या होगा ना कि चाहे तो गुड़ में बनाते हैं चाहे चीनी में बनाते हैं तो वो बिल्कुल जल जाएंगे। और चलिए अब इसको हम चढ़ा लेते हैं और इसको ढक करके बस छोड़ देंगे। हर 2-3 मिनट पर आपको बीच बीच में चला लेना है और धीरे धीमी आंच पर एकदम इसको चाशनी बनने देना है। और मैं दिखाऊंगी कि देखिए ये जो है ना डबल बॉयल करने की कोई ज़रूरत नहीं है और एकदम सूखा हुआ आंवला का अंदर से जूसी और सूखा हुआ आंवला का मुरब्बा तैयार होगा। तो वीडियो के एंड तक आप बने रहेंगे। और क्योंकि अगर आप परफेक्ट आंवला का मुरब्बा बनाते हैं ना तो थोड़ा सा आपको वीडियो के एंड तक बने रहना होगा। और यहाँ पर चलिए धीरे धीरे जो है ना चीनी ऐसे तो मेल्ट ही हो गए थे, लेकिन ये इसको चाशनी बनाना है हमें। तो चलिए इसको धीरे धीरे बीच बीच में हम चलाते रहेंगे। तो किनारे से देखिए ये बिल्कुल झाग बनना शुरू हो गया है। जब भी आप आंवला का मुरब्बा बनाएंगे ना तो ये जब चाशनी बनने लगेगा तो एक झागदार चाशनी बनता है। तो उसको क्या करना है ना कि आपको मिला मिला करके चला चला करके वो चाशनी को तैयार करना है। तो अब चलिए फिर से ढाँक देते हैं। ये चाशनी का कलर मैं दिखाऊंगी, बिल्कुल गुड़ की तरह ये जो है ना कलर आना चाहिए। और चलिए फिर से चेक कर लेते हैं। तो देखिए अब ये चाशनी जो है ना बिल्कुल एकदम से जिस तरह से हम लोग गुड़ का कोई भी रेसिपी बनाते हैं ना तो चाशनी बनाते हैं उसी तरह का कलर हो गया है। और ये देखिए एकदम से आंवला एकदम गल गया है। तो अब थोड़ा सा इसको हम सुखाएंगे और देखिए एकदम झाग निकल रहा है और एकदम चलाते रहें। अब क्या करना है ना कि लगातार चलाते रहना है और ये जितना झाग बनेगा ना उतना ही आपका ये आंवला का मुरब्बा परफेक्ट बनेगा।
एक तो आंवला का मुरब्बा वाइट वाइट बनाते हैं ना, तो वो क्या होता है ना कि तुरंत बनाइए तुरंत खाइए, बहुत दिन तक आप स्टोर करके नहीं रख सकते हैं। और ये देखिए अभी ये आंवला एकदम थोड़ा सा अभी वाइट वाइट है, लेकिन इसको थोड़ा सा गुलाब जामुन के जैसा हमें बनाना है। और चलिए इसको थोड़ा सा और हम चाशनी को सुखाते हैं और लगातार आप चलाते रहें। एक बार फिर से मैं बोलूँगी, वीडियो अच्छी लगती है, मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ इसे शेयर भी करें। बनाते तो सब लोग हैं, थोड़ा सा टिप एंड ट्रिक्स के साथ कोई भी रेसिपी बहुत परफेक्ट बनती है। और अब इसको लगातार मैं चलाती रहूँगी। अब ये बिल्कुल चाशनी जो है ना सूख गया है। उसके बाद थोड़ा सा फिर से आपको टाइम देना है। अब इसको क्या करना है, गैस का फ्लेम बंद कर देना है और एकदम ठंडा होने तक छोड़ दें। जब ये ठंडा हो जाएगा ना तभी हम एक प्लेट में निकाल के ठंडा करके तभी हम शीशे के जार में रखेंगे। और चलिए इसको मैं छोड़ देती हूँ और थोड़ा सा ठंडा होने देती हूँ, तब तक मैं दूसरा काम कर लूँगी। और चलिए फिर से मैं दिखा देती हूँ। देखिए ये जो है ना धीरे धीरे अभी जो है ना ये चाशनी जो है ना गाढ़ा होना शुरू हो गया है। और ये आंवला का मुरब्बा ना बहुत ही परफेक्ट बन कर के तैयार हुआ है। और इसको बस अब क्या करना है कि एक प्लेट में निकाल देना है। और जब ये देखिए पूरी अच्छी तरह से जितना भी थोड़ा बहुत जूस है ना तो ये पूरा आंवला का मुरब्बा में एकदम से सूख जाएगा। और ये जो है ना जितना भी जूस है ना ये आंवले में ऑब्जर्व हो जाएंगे और एकदम जूसी बन जाएंगे फूले फूले। और देखिए बिल्कुल ये सूख गए हैं और ये एकदम से सूख जाएंगे, ड्राई हो जाएंगे। तब आप एक साफ शीशे के जार में भर करके आप रख दें और सुबह खाली पेट ज़रूर खाएं। और फिर से मैं बोलूँगी जिसको बहुत ज़्यादा हाइपर एसिडिटी है वो खाली पेट ना खाएं। और आंवला का मुरब्बा बहुत बेनिफिशियल है हमारे हेल्थ के लिए भी। तो चलिए अब इसको हम साफ शीशे के जार में अब स्टोर कर देते हैं। और ये देखिए कितना अच्छा गुलाब जामुन के जैसा बन कर के तैयार हो गया है। और जब तक गुलाब जामुन के जैसा नहीं बनता आंवला का मुरब्बा तब तक वो जो है ना मतलब टेस्टी भी नहीं लगता है। और चलिए आप लोगों को कैसी लगी रेसिपी, आप लोग अपना फीडबैक मुझे ज़रूर देंगे। और बहुत सारा आंवला का मुरब्बा जो है ना बट भी गया है और ये बस अपने लिए बना रही हूँ। और बहुत सारे मिर्च की, लाल मिर्च की भी रेसिपी की बस ऑर्डर आने वाली है। मैं जल्द ही आप लोगों को मतलब अपडेट दे दूँगी, जिसको जिसको चाहिए व्हाट्सअप नंबर भी दूंगी। तो मिलती हूँ कल एक अच्छे से रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।